आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरह विडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें नमस्कार छात्रो हमारा प्रशन प्रतिविंब के निर्दशांग ज्याद कीजिए अगर हम देखे चित्रा नुसार छात्रो तो यहाँ पर हमारा मूल बिंदू पर 0-0 पर हमारा एक अवतल दरप्ड रखा गया है जिसका दुरू हमारा मूल बिंदू पर है तथा इस से जो है वस्तु कोई बिंदू ओ पर है ठीक है जिसका निर्दसांख हमें दिया गया है minus 15,4 हम जानते हैं जो हमारा minus 15 होता है हमारा एक्सष्य में जो हमारा दूरी है उसको बताता है अर्थात यह हमारा हो जायेगा 15 ठीक है हम जो है इसका unit अर्थात मातरक centimeter में ले लेते हैं ठीक है क्योंकि हमें focus दूरी centimeter में थी गई है तो यह हमारा 15 centimeter तता यह जो 4 है यह हमारा yh पे जो हमारा विस्थापन होता है अर्थात यह जो उचाई है इसकी 4 cm बताई गई है निर्देसांग के अनुसार हम लोगों ने देखा ठीक है शात्रो अब हमसे क्या कह रहा है प्रतिबिम्ब या वस्तु जो है इस वस्तु का जो प्रतिबिम्ब होगा उसका निर्देसांग बताई है तो देखे चात्रों सबसे पहले अगर हम इस से ठीक है ये चित्रा अनुसार हमें जो जो बाते ग्यात हुई अगर हम देखें ठीक है तो हम देख लेते चात्रों हमें सबसे पहले तो दिया गया है फोकस दूरी दी गई है, चितर के अनुसार हमें पता चल ला है, फोकस दूरी दी गई है, तो हम यहाँ पे लुक लेते हैं, फोकस दूरी, जिसको हम F से प्रदर्सित करते हैं, इसका मान हमें कित्ता दिया गया है, यहाँ पे, 10 cm अवतल दरपढ़ है, तो यह हो जाएगा, माइनेस 10 cm, उसके बाद चातरों वस्तू की दूरी दी गई है, तथा वस्तू की उचाइद दी गई है, अरतात वस्तू की लंबाई, तो हम कह सकते हैं, वस्तू की दूरी, जिसको हम चातरों U से भी प्रदर्सित करते हैं, इसका मान हमें कित्ता दिया गया है, 15 cm, अब यह रिडात्मक क्यों होगा क्योंकि यह बाई तरफ है दरपड के फिर उसके बाद में वस्तु की लंबाई दी गई है वस्तु की लंबाई वस्तु की लंबाई यहां पर चात्रों वस्तु की लंबाई को हम किसे प्रदर्सित करते थे ओसे प्रदर्सित करते थे हैं न अब इसको हम धनात्मक लेंगे क्योंकि यह यह पे उपर की तरफ है धनात्मक लेते हैं तो यह हमारा हो जाएगा धनात्मक 4 cm ठीक है चात्रो अब अगर हम दरपड के सूत्र से बात करें तो दरपड के सूत्र से दरपड के सूत्र से एक बटे F बराबर एक बटे V धन एक बटे U यहाँ पे हमें फोकस दूरी दी गई है ठीक है माइनेस 10 माइनेस 10 बराबर एक बटे V धन यू का मान माइनेस 15 है न चात्रो यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात अब देखिए यहाँ से अगर हम देखे तो इसको अगर हम व्यवस्थित करेंगे तो हम बोल सकते हैं एक बटे V बराबर यहाँ पे हो जाएगा एक बटे 15 माइनेस एक बटे 10 ठीक है चात्रो इसको हल करने पे यहाँ से हमारा V का मान निकल के आया अर्थात प्रतिविंब की जो दूरी न सेंटी मीटर माइनेस 30 सेंटी मीटर तो एक निर्देसांग कहीं न कहीं देखे चात्रो तो ग्यात हो गया हमारा है ना प्रतिविंब का यह जो निर्देसांग होगा यह हमारा X अच के अनुदिस होगा है ना अर्थात X अच पर होगा हम कह सकते हैं X अच पर X अच पर होग है न शात्रो अब बात कर लेते हैं हमारा जो प्रतिविंब होगा उसकी लंबाई की जो के हमारा वाई अच्छ को ग्याद कर देगा अर्थात हमें दोनों निर्जे सांख मिल जाएंगे तो आईए हम इसको भी हल कर लेते हैं इसको भी हम हल कर लेते हैं तो देखते हैं शात्र से के सूत्र से आवर्धन के सूत्र से चात्रों हम जानते हैं M बरावर होता है minus V by U बरावर I upon O है ना चात्रों और हमें यहाँ पर अगर हम चात्रों बात करें तो हम जानते हैं V का मान हमें हमने हल किया है आया है रिडात्मक 30 cm यू का मान रिडात्मक 15 cm आई का मान हमें ग्याद करना है तथा ओ का मान हमें पता था धनात्मक 4 cm चात्रो जब हम इसको हल करेंगे तो यहां दो बार में कटेगा तो यहां पर आ जाएगा रिडात्मक 2 बराबर आई बटे 4 जब हम इसको हल करेंगे तो आई का मान यहां से क्य या निकल की आ जैगा चाहतों आट सेंटीमीटर 16 यह हमारा दूसरा निर्दिसांग का आ चाहतों है दूसरे चण जो कि हमारा यप रहों गर्वाल यच पहोगा थेकтор gaming experience क्या हो जाएगा हमारा माइनिस दीस माइनिस आठ होगा ठीक है छात्रो धन्यवाद